हेलो बच्वों पिटे कैसे हो आप लोग आशा करते हैं आप लोग अपने स्टरी स्कूर सुचार रूप से कंड़क्ट कर रहे हूंगे उस समय तक जब तक हम लोग टाउन की वजए से अपने डगले क्लासे को गार्ट ही कर सकते हैं कर दोंट वर्य वर्यवाओ डट विया पिजेंगे तुमेक यूर ओले शुर्वेट पिटे आज हम सड़ी करने जा रहे हैं दूसरी वेबसाइट संस्ता के प्रागों को लास्टेकर में हमें सड़ी किया था सोल ट्रेडर्शिप या इकल सौमेतब प्रागों को इसमें हम और के बहुत सारे चल्वेट करने का प्रियास किया गया था जो हमारी रिश्वारी सब्सक्राण होता है और वहेव एक उसका जीवनकाल है या उसका जो हैल्थ सेटरस है वो वेवसाइड की जीवनकाल से जुड़ा हुआ है जैसे ही वेवसाइड बेमार पड़ेगा या उसकी मृत्व हो जाएगी या वो कैपेबल ना रहे कि बिजनस एक्टिविटीज में पार्ट कर पाएं तो उस वजह से जो हो भी हमारे रष्ट में आ जाता है हमारे खत्रे में आ जाता है और वेवसाइड संस्ता हमारी बंद हो जाती है तो इन्हीं शोट कमिक्स दूर करने के लिए वेवसाइड संस्ता का एक दूसरा प्रारूप भी विक्सित किया गया जिसे हम सांजेदारी प्रारूप के नाम स समंदित अनुबंध करते हैं और अपनी जो कलेक्टिव मैनेशल अबिलिटी है जो उनकी अंदर सज्यूप्द प्रवंध शंता है उसका प्रियोग करते हुए उस रहसाय को सख़़ बनाने का प्रियास करते हैं यहां कुछ प्रवंध विशेश्चिकों के दिवारती के डैफ करते हैं यह बात मांगते हैं कि वो कलेक्टिवली सभी फुल रिस्पॉंसिवर्टी को अजूं करेंगे लिए फुली रिस्पॉंसिबल फॉर और कंटक्टर बजन सवनाइगे उसके लिए वो दोनों और रूप से जवाब दे होंगे ऐसे ही जो हमारा भरती है साजेदार य करते हैं जिसका संचालन उन सभी के द्वारा या उन सभी की सैंथी से कुछ के द्वारा किया लगता है हम सांजेदारे की विशेष्टाओं करते हैं कुछ राणों में विशेष्टाओं करते हैं कुछ हमारी सावन में विशेष्टाओं उसके बात हम सड़ी करेंगे अधिक्तम सदश्यों की संख्या कितनी हो सकती हैं विटे कम से कम हमें दो वेक्टियों की आवशिता होती है सांजेदारी प्रारूप के अंदर वैसाइक संख्या को सब्सक्राइब करने के लिए पूर अधिक्तम वहां पर 50 संख्या हो सकते हैं अगर ये संख्या 50 से अधिक हो लेकिन उस प्रोपर्टी का प्रियोग वो किसी वैसाइकतिविदी के लिए नहीं करते हैं तो उनको जोएट ओनर कहेंगे ना कि हम पार्टनर्शिप फर्म कंपनें जब उनके पास कोई संपत्ति हैं जिसके उपर उन दोनों का स्वामित्रवदीकार है और उस संपत्ति का प्रियोग वह वस्तुआं से वाँ कि पालन या क्रया विक्रय के लिए कर रहे हैं उसका उद्देश लाब कमाना है अगर लाब कमाना पर पार्टनर्शिप नहीं कहलाएगी फिर बात करते हैं इसी कि यह एक जो वैलिट कोंट्रेक्ट होता है एक जो हमारा वैलिट अनुबंध होता है उसके कंडेशन को हमें फुल्फिल करना पड़ता है जैसे सभी पार्टिस मिचूर होने चाहिए उनके अदर इसे कोई इंसेन ना हो और जो कंसेलेशन दिया जाए फ्री वो किसी प्रकार की को औरजन से अफेक्ट ना हो वह हम इंडियन कोंट्रेक्ट इस इसको में बड़ेगी जब सीटा स्थी कर रहे होंगे पर हम बार करते हैं प्रोफिट मोटिस और शेलिकों हम पहले ही निए कर संबन साज़ेदा साज़ेदारी संस्ता के मालिक भी होते हैं और उसके करमचारी भी होते हैं किसी पी साज़ेदार के द्वारा किये गए कारिये के लिए या लिए ले गए निए के लिए बाकी साज़ेदारों को बात है किया जा सकता है उनकी जो लाइबर्टी होती है वो नया इन्वेंशन किया, that is limited liability partnership, सिमित दायतों वाली सांजेदारी, अगर हमारा पंजीकर्ण सिमित दायतों वाली सांजेदारी के तहल सेक्षिन 2008 में हुआ है, उस समय कम से कम एक सांजेदार का दायतों सिमित होना चाहिए, बाकि सांजेदारों का दायतों ASML हो सकता है, इस प होता रहता है, लेकिन partnership form dissolve नहीं होते हैं, हमें differentiate करना पड़ता है, कि सांजेदारी के समापती हो सांजेदारी संस्ता के समापती में, दूसरा, जो संस्ता का अस्तितव है, वो सांजेदारों के अस्तितव से प्रतक नहीं होता, एक साथ मिलाकर सभी सांजेदारों को विश्वास का एक संबन्ध है, तो इस विश्वास का पालन करते हुए, हमें वो सारी सुचनाई सभी सांजेदारों के साथ साजा करनी पड़ती है, जो सांजेदार हमारी संस्ता के अंदर सांजेदार है, या जो इतनी हमारी संस्ता के अंदर सांजेदार है, कोई भी ऐसा ने सब्सक्राइब उस सब्सक्राइब कर सकते हैं सवामी तुर्प साज़दारी तो यह सब्स्सक्सक्रार के लिए इस्ते निकाल प्रेश्चा स्मुट के लिए और उद्धिश्य के लिए सान्जेदारी सो इचा से सान्जेदारी से भी प्राए उस सान्जेदारी संस्ता से है जिसका विंटन किसी भी समय एक रिटन नोटिस के द्वारा किसी भी सान्जेदार के द्वारा किया जा सकता है सान्जेदारी संस्ता समात हो जाती है लेकि जो व पूपलीक पॉलिशी की अगेंस्ट पैलरूस का उदिश्य गैर कानुनी है या फिर नमबर उप पार्टमर्स हमारा बढ़ जाता है या फिर सांजेदारी का कोई सदेश्य हमारे शत्रु देश का नागरी है तब भी हमारी सांजेदारी गैर कानुनी मानी चाहेगी पिटे में आ गया हुगा, next lecture में हम discuss करेंगे about partnership, type of partners, advantages, disadvantages of partners and accounting of partnership. So, तब तक आप लोग enjoy करें, अपने studies में continue रहें, अगर आपको वोई doubt आता है, आप comment के जड़िए हम से, पूछ सकते हैं, आपने doubts को clear कर सकते हैं, आप लोग अपने studies को regular करते रहें, if you like this lecture, then you should subscribe and share it with your classmates as well, till then stay safe, stay home, have a good bye and good time.